हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो भाई ELECTROCHEMISTRY में हम नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं। लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था? तो भैया जी ECS के बारे में हमने पढ़ा था, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के बारे में हमने लास्ट क्लास तक पढ़ लिया था, है ना, कि इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज क्या होती है, कैसे इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बनाई गई और क्या इसके एप्लीकेशंस है, क्या काम में आते हैं, ठीक है, और क्वेश्चन जो है वो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से कैसे पूछे जाएंगे। पिछली क्लास तक हमने ये सारी बातें कर ली थी। अब आज की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे? तो भैया आज की क्लास में एक छोटा सा टॉपिक है अपने पास और वो है effect of concentration and temperature on cell EMF, है ना। तो सेल ईएमएफ पर, या फिर यूं कहो कि जो अपने पास ई नॉट सेल होता है या ई सेल होता है, उस पर टेम्परेचर और फिर कंसंट्रेशन का क्या इफेक्ट होता है, ये हमें पढ़ना है। ओवरऑल टॉपिक जो है वो है नर्न्स्ट इक्वेशन। आपने नाम सुना होगा नर्न्स्ट इक्वेशन। तो नर्न्स्ट इक्वेशन के बारे में आज हम पढ़ेंगे, ठीक है। और सेल की थर्मोडायनेमिक्स का ये एक पार्ट है, ठीक है। हालांकि सेल की थर्मोडायनेमिक्स को हम आगे वापस से टॉपिक हेडिंग लगा के जो है दोबारा पढ़ेंगे, गैल्वेनिक सेल की थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है। लेकिन उसी का ये एक छोटा सा पार्ट है, है ना, और जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन भी यहाँ से पूछा जाता है, ठीक है। तो हेडिंग जो है वो अपनी यही है, effect, effect of concentration and temperature on, ठीक है, effect of concentration and temperature on <clears throat> cell EMF, ठीक है, या इसको आप यूं बोल सकते हो सेल पोटेंशियल, सेल पोटेंशियल, ठीक है। और भैया यहीं पर एक हमारे पास है नर्न्स्ट इक्वेशन। तो ये नर्न्स्ट इक्वेशन जो है वही आपको क्या बताती है कि भाई सेल पोटेंशियल पर जो है वो, अ, कंसंट्रेशन और टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होता है, नर्न्स्ट इक्वेशन ही इसके बारे में आपको बताती है। अब होता क्या है, देखो जरा कि समझना बात को, कि सबसे पहले अगर नर्न्स्ट इक्वेशन आपको पढ़नी है तो एक छोटा सा पॉइंट आपको पढ़ना पड़ेगा और वो है इलेक्ट्रिकल वर्क, है ना। कि भाई एक सेल में क्या होता है ना कि हमें पता है कि इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर होता है। जैसे कि हम गैल्वेनिक सेल की ही बात कर रहे हैं तो गैल्वेनिक सेल में हमें ये पता है कि एनोड से कैथोड पर इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर होता है, और इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर अगर हो रहा है तो एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, और एनर्जी जहां ट्रांसफर हो रही है वहां पर वर्क हो रहा है। तो हम सबसे पहले इस सेल में कितना वर्क होता है, है ना, वर्क का मतलब क्या है, एक तरीके से आप बोल सकते हो कि मोड ऑफ एनर्जी ट्रांसफर ही तो होता है। तो एक सेल में कितना वर्क होता है हम पहले इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो नर्न्स्ट इक्वेशन से पहले हम ये पढ़ेंगे कि वर्क डन इन सेल, है ना, कि पहले हम इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं कि कितना वर्क हुआ। और ये जो वर्क है ना, ये वास्तव में होगा, this is electrical work, electrical work, ठीक है, ये इलेक्ट्रिकल वर्क को ही इंडिकेट करेगा। अब आप समझो कि वर्क हम कैसे कैलकुलेट करें कि एक सेल में जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हुआ, एनोड से कैथोड की तरफ इलेक्ट्रॉन गए, तो कितना <coughs> कितनी एनर्जी ट्रांसफर हुई, कितना वर्क होता है, हमें ये देखना है। देखो जी, ये हमारे पास मान लो एनोड है, है ना, और ये एनोड हो गया। एक बार मैं ऐसे ही बना रहा हूं रफली। ये हमारे पास कैथोड हो गया, ठीक है, और ये गैल्वेनोमीटर हो गया, ठीक है, और यहां पर जो है वो हमने एक क्या लगा रखा है, सॉल्ट ब्रिज लगा रखा है, दिस इज सॉल्ट ब्रिज, ठीक है। अब देखो कि हमें पता है कि एनोड से कैथोड पर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं। मान लो इधर से इधर जो है वो एन मोल इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या हो गए, ट्रांसफर हो गए। <clears throat> कि एनोड से कैथोड की तरफ कितने मोल इलेक्ट्रॉन गए, एन मोल इलेक्ट्रॉन गए। अब वर्क क्या होता है, तो आप देखो आपने थर्मो में पढ़ा होगा या फिजिक्स में भी ये चीज पढ़ते हो, वर्क इज इक्वल टू होता है charge into potential difference, potential difference, ठीक है, ये हमारे पास वर्क डन होता है, ठीक। और एक छोटी सी चीज मैं और बता देता हूं कि भैया charge on one electron, charge on one electron, तो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है, minus one point six into ten power minus nineteen coulomb. फिर एक चीज और, क्या charge on one mole electron, one mole electron, तो एक मोल इलेक्ट्रॉन पर चार्ज हो जाएगा कितना अपने पास, अगर मैग्नीट्यूड की बात करूं तो one point six into ten to power minus nineteen into कितना हो जाएगा एन ए, और इसको सॉल्व करोगे तो ये अप्रोक्सीमेटली वैल्यू आएगी कितनी, nine six five double zero coulomb, है ना, कि भाई इसको अप्रोक्सीमेटली सॉल्व करोगे ना तो ये आएगा कितना, nine six five double zero coulomb, और ये जो है वो हमारे पास इक्वल होता है कितना, वन फेराडे, है ना। तो एक मोल इलेक्ट्रॉनों का चार्ज होता है कितना, एक फेराडे, ठीक है। और यहां से यहां पर जो एन मोल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो गए, तो मुझे बताओ टोटल कितना चार्ज ट्रांसफर हुआ, तो इधर से इधर जो चार्ज ट्रांसफर हुआ कितना, एन फेराडे, कि एक मोल इलेक्ट्रॉनों का चार्ज है कितना, एक फेराडे, और तो एन मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज हो जाएगा कितना, एन फेराडे। तो अगर मैं वर्क की बात करूं डब्ल्यू, तो ये आ गया N faraday, charge total N faraday, और जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो हमारे पास है कितना, ई सेल के इक्वल, है ना। ये एक तरीके से जो है वो हमारे पास इलेक्ट्रिकल वर्क आ गया। क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है कि आपको ई सेल दे दिया, है ना, सेल पोटेंशियल दे दिया, और फिर आपको ये पूछ लिया कि भैया टोटल कितना वर्क होगा, तो एन तो यहाँ हो गया नंबर ऑफ मोल, एफ हो गया क्या फेराडे, और ई हो गया अपने पास क्या सेल का पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। अब देखो कि हमें यह पता है कि जो भी इलेक्ट्रिकल वर्क होता है या नॉन पीवी वर्क है, ये क्या है, this is non PV work, नॉन पीवी वर्क, है ना। और जो नॉन पीवी वर्क होता है ना वो इक्वल होता है भैया जी the decrease in Gibbs free energy, कि भाई इस सेल ने जब काम किया है, इस सेल ने एनर्जी ट्रांसफर करी है, तो सेल की गिब्स फ्री एनर्जी में क्या आई होगी, कमी आई होगी। तो जो कमी आती है ना गिब्स फ्री एनर्जी जितनी कम होती है, एक्चुअल में गिब्स फ्री एनर्जी वही तो जो है वो किसमें, नॉन पीवी वर्क या यूजफुल वर्क में कन्वर्ट होती है। यही यूजफुल वर्क भी है, इसी को यूजफुल वर्क बोलते हैं, है ना। तो वर्क डब्ल्यू है ना, ये वर्क इक्वल होता है, है ना, माइनस ऑफ डेल्टा जी के, ठीक। ये आपको ध्यान में रखना है कि ये नॉन पीवी वर्क जो है ना गिब्स फ्री एनर्जी में जितना चेंज आता है, है ना, उसके इक्वल होता है। और गिब्स फ्री एनर्जी अगर वर्क डन सेल, सेल जो है वो वर्क कर रहा है तो यहाँ पर गिब्स फ्री एनर्जी में क्या आएगी, कमी आएगी। तो यहाँ से मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि delta G is equal to minus W, और माइनस डब्ल्यू करूंगा तो ये आ जाएगा minus N F E cell, ठीक है। ये एक एक्सप्रेशन जो है वो बनता है गिब्स फ्री एनर्जी में, है ना, चेंज कितना होगा। तो क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है आपको कि calculate the change in Gibbs free energy, तो delta G equal to minus N F E cell. और अगर स्टैंडर्ड कंडीशन की बात करें, इन स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड कंडीशंस, तो स्टैंडर्ड कंडीशन में इसको हम क्या बोल देंगे, इसको हम बोल देंगे delta G naught minus N F, और ये आ जाएगा क्या, ई नॉट सेल। ये है भैया अपने पास स्टैंडर्ड कंडीशन में। मैंने आपको जो है वो शुरू में, है ना, जब हमने, उम, लास्ट से लास्ट क्लास में जो है वो एक रिलेशन बताया था कि E naught cell is equal to E naught oxidation potential of anode plus E naught reduction potential of cathode, है ना। तो वहां पर मैंने ये कहा था कि भैया ये कहां से आता है, जब हमने डेल्टा जी को ऐड किया था दो अलग-अलग रिएक्शन के लिए और तीसरी रिएक्शन के लिए डेल्टा जी लिखा था, तो मैंने कहा था कि भैया ये रिलेशन हमने काम में लिया था माइनस एन एफ ई, है ना। और मैंने कहा था कि भैया इसको मैं आगे आपको डेराइव करके बताऊंगा, तो यही इसका डेरिवेशन है। ये वास्तव में जो किसको इंडिकेट करता है, ये वर्क को इंडिकेट करता है, वर्क डन को इंडिकेट करता है। I hope मेरी बातें आपके समझ में आ रही होगी। तो ये है भैया अपने पास इलेक्ट्रिकल वर्क, है ना। अब इसी से हम क्या करेंगे, नर्न्स्ट इक्वेशन जो है वो बनाएंगे। तो देखना जरा, वर्क तो हो गया, अब चलते हैं एक रिलेशन जो है वो आपने थर्मो में पढ़ा होगा, और रिलेशन जो है वो ये है कि भैया delta G is equal to delta G naught, ठीक है, और plus R T L N Q, ठीक है। ये हमारे पास एक रिलेशन होता है, है ना। और यहाँ पर एल एन का मतलब क्या है, लॉग ई बेस है, और क्यू जो है वो क्या होता है, रिएक्शन क्वोशेंट होता है। और किसी भी रिएक्शन के लिए क्यू की वैल्यू, मान लो रिएक्शन ये है, reactant is converting into product, तो क्यू इज इक्वल टू हो जाएगा concentration of product upon concentration of reactant. ये हम रिएक्शन क्वोशेंट निकालते हैं। फिर आप देखो जरा कि इसको मैं यूं लिख सकता हूं delta G is equal to delta जी नॉट प्लस इसको जो है वो टेन बेस में कन्वर्ट कर दो, two point three zero three से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और आर टी, और इसको मैं लिख सकता हूँ लॉग, और ये आ जाएगा concentration of product divide by concentration of reactant, ठीक। और अभी हमने जो है वो एक्सप्रेशन देखा था कि भैया जी delta G, delta G equal to था minus N F E cell, और डेल्टा जी नॉट, तो delta G naught equal to था माइनस एन एफ, और ये था क्या ई नॉट सेल, है ना। ये हमारे पास रिलेशन था। अगर मैं ये दोनों रिलेशन यहाँ रखूं डेल्टा जी इक्वल टू, तो ये आ जाएगा minus N F E cell equal to minus N F E naught cell, है ना, plus two point three zero three R T, और ये आ गया log concentration of product divide by concentration of reactant. Check कर लो जरा, यही एक्सप्रेशन बनेगा ना। मैं एक काम कर रहा हूँ, पूरी इक्वेशन को माइनस एन एफ से क्या कर रहा हूँ, डिवाइड कर रहा हूँ, तो ये एक्सप्रेशन ऐसा हो जाएगा E cell is equal to, ये कैंसिल हो गया, E naught cell minus two point three zero three R T, और जो है वो ये हमारे पास आ जाएगा कितना, माइनस एन एफ से डिवाइड किया तो यहाँ माइनस आ गया, और ये एन एफ और ये आया लॉग प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट, ठीक है। अब ये जो इक्वेशन है इसमें आप देखना जरा क्या क्या चीजें अननोन है। जो ई नॉट सेल है ना, <clears throat> ई नॉट सेल, अगर हम ई नॉट सेल की बात करें तो ये तो स्टैंडर्ड होता है, है ना, या सेल ईएमएफ भी इसको आप बोल सकते हो। तो ई नॉट सेल तो हमने कैसे निकाला था, अभी मैंने बताया था E naught cell equal to E naught oxidation potential of anode, ठीक है, प्लस ई नॉट और रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कैथोड। हमने ई नॉट जो है वो इस तरीके से निकाला था, ठीक। अब हमें क्या बताना है, हमें ई सेल बताना है। देखो जरा कि किसी भी सेल का ई नॉट सेल तो हमेशा क्या रहेगा, सेम ही रहेगा, ई नॉट सेल कभी चेंज नहीं होगा, है ना। सेल ईएमएफ जो है ना, ये आप कंसंट्रेशन चेंज करो वगैरह कुछ भी करो, क्योंकि ये तो स्टैंडर्ड कंडीशन में निकाला हुआ है कि आपने यहाँ पर कंसंट्रेशन जो है कितनी मानी हुई है, एक मोल पर लीटर मानी हुई है, ठीक है। तो ये तो जो है वो हमेशा फिक्स रहेगा। रही बात टेम्परेचर, तो इस क्वेश्चन में टेम्परेचर यहाँ पर है, टेम्परेचर आप चेंज करोगे तो भैया ये पूरी वैल्यू जो है क्या हो जाएगी, बदल जाएगी। तो यहाँ पर ई सेल जो है वो भी क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। फिर भैया जी और देखो कि कंसंट्रेशन, तो लॉग में जो कंसंट्रेशन टर्म भी है, प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट। आप कहोगे सर प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट ये तो कंसंट्रेशन कैंसिल हो जाएगी, तो कंसंट्रेशन का कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। भैया जी ये रिएक्शन टू रिएक्शन वेरी करेगा कि यहाँ पर लॉग में साथ में कौन सी वैल्यू आएगी, ठीक है। फिर आप एक चीज और नोटिस करो कि इस वाले में अगर मैं टेम्परेचर जो है वो ले लूं कितना, 298 केल्विन, 298 केल्विन, है ना, कि या 25 डिग्री सेंटीग्रेड आपने टेम्परेचर ले रखा है, है ना। और अब टेम्परेचर अगर आपने ले लिया 298, यहां पर एन, एन क्या होता है भैया, जितने इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर हुआ होता है रिएक्शन में। याद करो मैंने आपको नेट सेल रिएक्शन लिखना बताई थी, तो नेट सेल रिएक्शन में जितने इलेक्ट्रॉन आपने दोनों तरफ कैंसिल किए थे ना, दोनों रिएक्शन को जो है वो जोड़ने के लिए, मैंने कहा था फाइनल रिएक्शन में कभी भी इलेक्ट्रॉन के दर्शन नहीं होने चाहिए। तो भैया जितने इलेक्ट्रॉन आपने कैंसिल किए थे, जो अपने पास वैलेंसी फैक्टर था, ये वास्तव में एन वही वैलेंसी फैक्टर है, एन, एन तो हो गया, फिर एफ, एफ क्या है, फेराडे है, और फेराडे का मतलब nine six five double zero, देखो ये कांस्टेंट हो गया, two point three zero three constant है, आर कांस्टेंट है और टी को हमने कांस्टेंट कर ही दिया। तो भैया ये जो पूरी वैल्यू है ना, ये पूरा जो सामान है ना, इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये हमारे पास आता है भैया जी E cell is equal to E naught cell minus, है ना, ये आ जाएगा zero point zero five nine one divide by N, और ये आ गया log concentration of product divide by concentration of reactant. ये हमारे पास जो है वो क्या हो जाएगा भैया जी, एक एक्सप्रेशन हो जाएगा किसका, नर्न्स्ट इक्वेशन का। यही नर्न्स्ट इक्वेशन है, एक्चुअल में नर्न्स्ट इक्वेशन ये है, बस नर्न्स्ट इक्वेशन को जो है हमने थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया, वहां पर कांस्टेंट को सॉल्व करके zero point zero five nine one कर दिया, और दिस इज नर्न्स्ट इक्वेशन, ठीक है। और भैया जी इसी को हम काम में लेंगे न्यूमेरिकल्स वगैरह सॉल्व करने में। फिर आप देखो जरा कि E cell is equal to E naught cell minus, इसको जो है मैं कितना लिख सकता हूँ, पॉइंट जीरो सिक्स लिख सकता हूँ। आप देखो क्या point zero five nine one है ना, तो पॉइंट जीरो फाइव नाइन को अप्रोक्सीमेटली मैंने पॉइंट जीरो सिक्स लिख दिया है, डिवाइड बाय एन, और ये आया लॉग प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट, ठीक है। और ये हमारे पास जो है क्या है, ई सेल है, ठीक है। अब भैया जी देखो इसी पर क्वेश्चन आता है, ये है नर्न्स्ट इक्वेशन पूरे सेल के लिए, है ना। This is Nernst equation for cell, Nernst equation for cell, ठीक है। और दूसरा जो है वो मान लो अगर किसी एक सिंगल इलेक्ट्रोड के लिए आपको नर्न्स्ट इक्वेशन निकाल ली हो, जैसे मान लो कि केवल फॉर एनोड, केवल एनोड के लिए आपको नर्न्स्ट इक्वेशन लिखनी है, है ना, तो यहाँ पर ई सेल की जगह क्या आ जाएगा, एनोड का जो भी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है वो आ जाएगा। तो यहाँ तो आ गया E oxidation potential is equal to, भैया ई नॉट की जगह क्या आ जाएगा, ई नॉट ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, क्योंकि हमें पता है ये स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल या स्टैंडर्ड, अ, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी तो होता है, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हो जाएगा, है ना। और फिर जो है वो यहाँ पर बाकी सारी चीजें same, point zero six by N, और ये लॉग प्रोडक्ट डिवाइड बाय क्या, रिएक्टेंट, ठीक है। ये हमारे पास एनोड के लिए। अगर कैथोड के लिए लिखोगे फॉर कैथोड, <clears throat> तो कैथोड के लिए यहाँ पर क्या आ जाएगा, E reduction potential, E naught reduction potential minus point zero six by N, और ये आ जाएगा लॉग वही प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट। कहने का मतलब ये है कि ये जो नर्न्स्ट इक्वेशन है ना, नर्न्स्ट इक्वेशन से आपको रिलेशन मिलता है किस किस के बीच में, ई और ई नॉट के बीच में, है ना। जैसे ई सेल और ई नॉट सेल के बीच में रिलेशन मिलेगा, जैसे ई इलेक्ट्रोड पोटेंशियल और ई नॉट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, इनके बीच में आपको क्या मिलेगा, रिलेशन मिलेगा, ठीक है। यही क्या है, नर्न्स्ट इक्वेशन है। आई होप मेरी बातें आपके समझ में आ गई होगी। अब आप देखना जरा कि इसी से क्वेश्चन वगैरह जो है वो कैसे पूछे जाते हैं। <coughs> न्यूमेरिकल्स हमें सॉल्व करने हैं, देखिएगा।
हाँ जी भाई, जैसे एक क्वेश्चन है अपने पास, है ना, आपको एक सेल गिवन है, ठीक है, और ये सॉल्ट ब्रिज दे दिया एजी से एजी प्लस, ये सॉलिड है, इसकी कंसंट्रेशन दे दी पॉइंट वन मोलर, इसकी कंसंट्रेशन पॉइंट जीरो वन मोलर, और ये अगेन सॉलिड दे दिया आपको, ठीक है। आपको ये डेटा गिवन है, ई नॉट है ना <clears throat> माइनस का पॉइंट सेवन सिक्स वोल्ट है, ये गिवन है भैया आपको, है ना, और ए जी से ए जी प्लस ये आपको दे दिया पॉइंट फोर जीरो वोल्ट, ठीक है, ये इस तरीके से। और आपको पूछ लिया कि कैलकुलेट ई सेल, ठीक है, ये आपको दे दिया कि आपको ई सेल कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो अब ऐसा क्वेश्चन जो है वो जब भी आए <clears throat> तो आपको क्या करना है भैया जी, नर्न्स्ट इक्वेशन लगाना है। आप देखो कि करना क्या है, इसमें एक तो कंसंट्रेशन दे रखी है, हमने एक गैल्वेनिक सेल पढ़ा था ना, तो गैल्वेनिक सेल में क्या था ना कि वो कंसंट्रेशन है वो कितनी ली थी, एक मोल पर लीटर ली थी, कंसंट्रेशन फिक्स थी वहाँ पर, और कंसंट्रेशन आपने एक एक ले रखी है, तो आप देखो जो लॉग वाली टर्म है, लॉग प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट, वो वैल्यू लॉग वन हो जाएगी, और लॉग वन हो गया तो वो टर्म आगे की पूरी कितनी, जीरो, तो ई सेल और ई नोट सेल दोनों क्या आ गए थे, इक्वल आ गए थे। यानी कि आप बोल सकते हो कि सेल का ईएमएफ, सेल पोटेंशियल दोनों चीजें क्या आ गई, सेम आ गई। अब आप देखो कि यहाँ पर क्या होगा, अगर ऐसा क्वेश्चन जब भी आए तो आपको शुरुआत कहाँ से करनी है, शुरुआत करनी है भैया जी नेट सेल रिएक्शन लिखने से। बिना नेट सेल रिएक्शन के हम कुछ नहीं कर पाएँगे, तो आपको स्टार्टिंग आपकी करनी है नेट सेल रिएक्शन लिखने से। तो सबसे पहले नेट सेल रिएक्शन लिखते हैं। एनोड, एनोड क्या कहता है, एनोड पर देखो क्या हो रहा है, zinc is converting into Z N plus two और साथ में दो इलेक्ट्रॉन, ये एनोड की रिएक्शन। कैथोड, तो कैथोड पर क्या हो रहा है भैया जी, जो एजी है ना, ये एक इलेक्ट्रॉन लेके किसमें चला गया, एजी प्लस में, मतलब एजी प्लस एक इलेक्ट्रॉन गेन करके एजी में चला गया, ठीक है। अब भैया दोनों से नेट सेल रिएक्शन लिख दिया, और नेट सेल रिएक्शन लिख लेंगे, मैंने कहा था कि भैया दोनों में इलेक्ट्रॉन बराबर होने चाहिए, बराबर नहीं है तो बराबर करो, और बराबर कैसे करूँगा, नीचे वाले रिएक्शन को आपको दो से मल्टीप्लाई करना है, two A G plus plus two electron is converting into two A G. अब देखो मैं लिख देता हूं यहां पर नेट सेल रिएक्शन, तो नेट सेल रिएक्शन लिखूँगा तो ये दो इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन कैंसिल हुआ, जिंक दो A G plus is converting to two A G plus Z N plus two. ये सॉलिड है, ये भी कितना है, सॉलिड है। ए जी प्लस की कंसंट्रेशन दे रखी है पॉइंट जीरो वन मोलर और भैया जी जेड एन प्लस टू की कंसंट्रेशन पॉइंट वन मोलर आपको गिवन है, ठीक है। अब देखो नर्न्स्ट इक्वेशन हम लगाते हैं, अप्लाई करते हैं। तो ई सेल आपको निकालना था, ई सेल इक्वल टू क्या हुआ, E naught cell minus point zero six by N log product by reactant, product by reactant, यही है सीन, है ना। अब <clears throat> पहले तो ई सेल निकाल लेते हैं। आप देखो कि ई सेल या ई नॉट सेल जो है वो क्या होता है, ई नॉट, अभी मैंने कहा था कि एनोड का तो क्या ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, कैथोड का क्या रिडक्शन पोटेंशियल। तो एनोड पर तो कौन है, जिंक जो है ना, ये कन्वर्ट हो रहा है किसमें, जेड एन प्लस टू में, एक तो मुझे ये चाहिए। और कैथोड पर क्या हो रहा है, जो ए जी प्लस है ये कन्वर्ट हो रहा है किसमें, ए जी में। तो जिंक का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, आप देखो जिंक का रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है, जेड एन प्लस टू से जिंक ये दे रखा है, और कितना माइनस का पॉइंट सेवन सिक्स है, तो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल कितना हो जाएगा, इतना ही होगा, प्लस का हो जाएगा, plus point seven six plus A G का रिडक्शन पोटेंशियल ए जी प्लस का, तो ये है कितना पॉइंट फोर, है ना। तो ये हमारे पास आ गया कितना, ये छह, ये आ गया वन पॉइंट वन सिक्स वोल्ट, है ना। अब सारी वैल्यूज हम रखते हैं, तो E cell is equal to one point one six, ठीक, minus zero point zero six by N, N की वैल्यू कितनी होगी, दो, जितने इलेक्ट्रॉन आपने कैंसिल करे ना वो एन, वो वैलेंसी फैक्टर, तो एन की वैल्यू दो, फिर लॉग प्रोडक्ट साइड क्या लिखूंगा भैया, देखो एजी की कंसंट्रेशन तो कितनी होगी, वन होगी, एजी तो सॉलिड है वन, और जेड एन प्लस टू की कंसंट्रेशन, तो Z N plus two divide by जो है वो नीचे क्या आ जाएगा अपने पास, एजी प्लस की कंसंट्रेशन का स्क्वायर। क्लियर है बात। अब फिर देखो कि वैल्यूज हम रखते हैं क्योंकि सारी चीजें हैं अपने पास, 1.16 माइनस ये हो जाएगा 0.03 और ये हो जाएगा लॉग जेड एन प्लस टू तो कितना दे रखा है भैया, पॉइंट वन दे रखा है, ठीक है। और जो है ये हमारे पास दे रखा है भैया जी, देखो पॉइंट जीरो वन यानी ten to the power minus two, और ten to the power minus two है तो इसका स्क्वायर हो जाएगा ten to the power minus four, है ना। और एक ही हो गया तो ten to the power minus five हो गया नीचे, तो total ten to the power five, है ना। तो one point one six minus point zero three log, और ये आ गया टेन टू द पावर कितना five, ten to the power five कितना होता है, फाइव हो गई वैल्यू, और ये फाइव जो वो आगे आएगा इसको सॉल्व करूंगा तो ये हो गया कितना जीरो पॉइंट वन फाइव, है ना। तो one point one six minus point one five, तो इसमें से ये माइनस करोगे तो वन पॉइंट जीरो वन वोल्ट, ये हमारे पास क्या आएगा, ई सेल आएगा। ये आंसर है भैया जी, ठीक है। तो आपको इसी तरीके से क्या करना है, नर्न्स्ट इक्वेशन अप्लाई करना है। बहुत ही आसान सा काम, सिंपल सा काम है, बस ये काम करना है। हम इस पर कुछ और क्वेश्चन भी लेते हैं, देखना जरा।
देखो ज़रा कि नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ना वो हम देखते हैं। इसी के जैसा एक क्वेश्चन है, जैसे मान लो आपको ये दे दिया कि प्लेटिनम के सहारे H two gas is converting into H plus, और दूसरी तरफ आपको दे दिया कि भैया जी जो अपने पास <clears throat> सी एल टू है गैस, ये कन्वर्ट हो रहा है सी एल माइनस एक्वस, ये भी एक्वस में है और ये है भैया जी प्लेटिनम की सरफेस पर, ठीक है। अब आप इसको देखो ज़रा कि इसको भी मैं यूं लिख देता हूँ, ठीक है। अब इसको आप समझना कि भैया कि कौन से डेटा आपको गिवन है। यहाँ पर आपको इसका प्रेशर दे रखा है, मान लो कि दो बार इसका प्रेशर आपको दिया है, आपको पीएच सॉल्यूशन की दे रखी है, जैसे एक दे रखी है इस तरफ पीएच सॉल्यूशन की, ठीक है, और इसका प्रेशर जो है वो भी आपको दिया है दो बार, और इसकी सी एल माइनस की कंसंट्रेशन दे दी आपको zero point zero one molar. ये सारी कंसंट्रेशन आपको दे रखी है। इसके अलावा एक और डेटा आपको गिवन है, E naught C L two है ना, is converting into C L minus और ये प्लेटिनम, ये डेटा आपको गिवन है। जैसे <clears throat> रिडक्शन पोटेंशियल है तो प्लस टू पॉइंट थ्री वोल्ट ये आपको दिया है, और आपको ये पूछ लिया कि भैया calculate the cell E M F, calculate the cell E M F, है ना। कहने का मतलब आपको ई सेल की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, है ना। अब वही सारी चीजें सेम टू सेम, मैंने कहा कि कहां से आप स्टार्ट करोगे, तो स्टार्टिंग होगी हमेशा नेट सेल रिएक्शन लिखने से। तो आप देखो जरा कि एनोड पर क्या हो रहा है, एनोड, तो एनोड पर तो हमारे पास जो है वो क्या हो रहा है कि जो हाइड्रोजन है ना ये कन्वर्ट हुआ किसमें, दो एच प्लस में, ये रिएक्शन तो हुई एनोड पर, और ये साथ में दो इलेक्ट्रॉन। और फिर कैथोड पर क्या हुआ, तो कैथोड पर जो है वो हमेशा होता है रिडक्शन। तो आप देखो कि जो सी एल टू है इसने दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके जो है ये किसमें चला गया, ये चला गया टू सी एल माइनस में, है ना। और नेट सेल रिएक्शन अगर मैं लिखूं तो यहाँ नेट सेल रिएक्शन जो है वो हमारे पास ये आएगी भैया जी दो इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन कैंसिल, ये आया H two plus C L two is converting into two C L minus plus two H plus, और ये गैस है दोनों, और ये वाला जो है क्या होगा एक्वस होगा, और ये भी क्या होगा एक्वस होगा, ठीक। अब इसके लिए अगर मैं नर्न्स्ट इक्वेशन लिखूं ना तो नर्न्स्ट इक्वेशन ये आएगी E cell is equal to E naught cell. आपको ई सेल कैलकुलेट करना minus point zero six by N log, है ना, प्रोडक्ट। तो प्रोडक्ट की तरफ कौन कौन है, सी एल माइनस का स्क्वायर, एच प्लस का स्क्वायर हो जाएगा, और फिर रिएक्टेंट। तो रिएक्टेंट की तरफ भैया जी हमारे पास गैस है, तो गैस के लिए हम काम में लेते हैं क्या, पार्शियल प्रेशर। गैस का जो भी पार्शियल प्रेशर है वो आपको काम में लेना है। तो ये हमारे पास इसके लिए नर्न्स्ट इक्वेशन आएगी। गैस के लिए तो पार्शियल प्रेशर लिखोगे, और बाकी अगर कोई एक्वस आयन है उसके लिए आप कंसंट्रेशन लिखोगे, और अगर कोई सॉलिड है तो सॉलिड का एक्टिव मास हमें कितना लेना है, वन लेना है। अब सबसे पहले इसके लिए ई नॉट सेल, तो आप देखो एनोड पर तो क्या हो रहा है, H टू एच प्लस में कन्वर्ट हो रहा है, तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। कैथोड पर C L two C L minus में कन्वर्ट हो रहा है, तो इसका मुझे चाहिए रिडक्शन पोटेंशियल। अब हमें पता है कि हाइड्रोजन का जो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन पोटेंशियल है वो कितना होता है, जीरो होता है। तो ये वाली टर्म तो हो गई जीरो प्लस, और ये वाली टर्म जो है वो आपको दे रखी है कितनी, 2.3 वोल्ट। तो ई नॉट सेल ये तो हमारे पास आ गया कितना, 2.3 वोल्ट। तो E cell is equal to 2.3 minus point zero six, N की वैल्यू कितनी होगी, 2 हो गई लॉग। अब भैया जी देखो जरा कि सी एल माइनस की कंसंट्रेशन आपको गिवन है कितनी है, 0.01, और इसका क्या करना है, स्क्वायर करना है। तो 0.01 बोले तो ten to the power minus two, तो ये आ जाएगा ten to the power minus two का स्क्वायर। फिर एच प्लस का स्क्वायर, आपको इसकी पीएच दे रखी है और एच प्लस में पीएच आपको 1 दे रखी है, इसका मतलब एच प्लस कितना होगा, ten to the power minus one, और ten to the power minus one का यहाँ पर क्या कर दिया, स्क्वायर कर दिया, डिवाइड बाय पी एच टू। तो P H two, P H two आपको कितना है, 2 बार है, सी एल टू भी कितना है, 2 बार है, तो ये आ जाएगा टू इंटू टू। बस इसको सॉल्व करना है, तो ये आया two point three minus point zero three log ten to the power minus four, ten to the power minus two, ten to the power minus six हो गया। तो ये तो आया भैया जी हमारे पास log ten to the power minus six divide by कितना, टू, डिवाइड बाई फोर। ये लो जी, मैं इसको यूँ लिख सकता हूँ, है ना, या फिर मैं इसको यूँ भी लिख सकता हूँ। देखो जरा, ये हो जाएगा two point five into ten to the power minus seven. तो मैं एग्जैक्टली पूरा ही लिख देता हूँ, two point five into ten to the power minus कितना आया, सेवन आया। अब इसको हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। तो भैया जी देखो जरा, two point three minus point zero three, ये आ जाएगा लॉग <clears throat> टू पॉइंट फाइव माइनस का कितना, सेवन। चेक करो जरा, यही वैल्यू आएगी क्या। अब लॉग 2 की वैल्यू होती है कितनी, पॉइंट थ्री जीरो, लॉग 3 की वैल्यू पॉइंट फोर सेवन, इसको अप्रोक्सीमेटली सॉल्व करना पड़ेगा। लॉग 2.5 नियरली होता है पॉइंट फोर, तो इसको मैं पॉइंट फोर ले लेता हूँ, है ना। तो पॉइंट फोर माइनस सेवन करोगे तो ये कितना आ जाएगा, सिक्स पॉइंट सिक्स आ जाएगा माइनस का, है ना, माइनस का six point six minus minus plus हो गया, तो two point three plus point zero three और इंटू कितना आ जाएगा, ये सिक्स पॉइंट सिक्स आ जाएगा। चेक कर लो, यही वैल्यू आनी चाहिए। और इसको हम सॉल्व कर लेते हैं अप्रोक्सीमेटली, तो टू पॉइंट थ्री प्लस <clears throat> ये हमारे पास जो इतना आ गया है ना, 0.198 और 0.19 के आसपास, मतलब अप्रोक्सीमेटली पॉइंट टू, पॉइंट टू इसमें ऐड करोगे तो ये आ जाएगा 2.5 वोल्ट के अप्रोक्स। ये है हमारे पास आंसर इस वाले क्वेश्चन का कि इसका सेल का ईएमएफ कितना आएगा, 2.5 वोल्ट रहेगा। ठीक है, तो इस तरीके से भी जो क्वेश्चन आ सकता है, गैस गैस इलेक्ट्रोड पर भी क्वेश्चन आ सकता है। भैया जी केवल एक सिंगल इलेक्ट्रोड भी आपको दे सकता है। जैसे आप देखना, एक क्वेश्चन और लेते हैं केवल सिंगल इलेक्ट्रोड का।
हाँ जी, क्वेश्चन ऐसा है कि एक आपको इलेक्ट्रोड दिया है, है ना, ठीक है, और इस इलेक्ट्रोड में इसका प्रेशर दे रखा है पी एच टू, ये दे रखा है वन ए टी एम, और पी एच जो है वो आपको दे रखा है जैसे तीन, ठीक है। आपको बोल दिया calculate the oxidation, oxidation potential of above electrode. अब ये आपके सामने जो केवल एक सिंगल इलेक्ट्रोड है, ये नेट सेल रिएक्शन नहीं है, है ना, या फिर पूरा एक सेल नहीं है, केवल एक सिंगल इलेक्ट्रोड है। तो आपको क्या करना है इस केस में, एक सिंगल इलेक्ट्रोड वाली जो अपने पास नर्न्स्ट इक्वेशन है वो अप्लाई करनी है। अब वो हम कैसे करेंगे, तो वही तरीका जो अभी हमने देखा था। सबसे पहले तो आप स्टार्ट करोगे कहाँ से, रिएक्शन लिखने से। तो H two is converting into two H plus और ये साथ में दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब इसके लिए मैं ऐसा बोलूंगा, देखो जरा कि ई आपको निकालना है, ई एच टू से एच प्लस आपको निकालना है, ये इक्वल हो जाएगा ई नॉट एच टू से H plus minus point zero six by N log product, product की तरफ तो क्या लिखूंगा जी, एच प्लस का स्क्वायर, और रिएक्टेंट की तरफ क्या लिखूंगा, पी एच टू। चेक कर लो जरा, ऐसा ही होगा। अब बस वैल्यूज रख दो। ये वाला तो कितना हो जाएगा हमारे पास जीरो, क्योंकि हाइड्रोजन का जो स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है ना, है ना, वो जीरो होता है, तो स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल भी कितना होगा, जीरो होगा। आपको तो ये पूछा है, तो ई एच टू से H plus is equal to minus का point zero six by N की वैल्यू जो है यहाँ पर कितनी होगी, दो हो गई, लॉग। अब देखो इसकी पी एच दे रखी है कितनी, तीन, तो पी एच तीन दे रखी है तो ये कितना आ जाएगा, ten to the power minus six आ जाएगा कि भाई पी एच तीन है तो यहाँ से एच प्लस कितना आ जाएगा, एच प्लस आएगा ten to the power minus three, और इसका स्क्वायर करोगे तो ten to the power minus six, और दूसरी तरफ पी एच टू जो है वो कितना है, वन है। ये देखो अब इसको मैं सॉल्व करता हूँ, ten to the power minus six सामने आ गया, तो ये हमारे पास हो गया कितना, point zero three into six, तो ये आ गया भैया जी प्लस का zero point one eight volt, ये हमारे पास आंसर है। तो हो सकता है एक सिंगल इलेक्ट्रोड के लिए जो है वो आपको नर्न्स्ट इक्वेशन लगानी पड़ जाए। भैया जी क्वेश्चन जो है एक और हम कर लेते हैं। देखो इलेक्ट्रोड बहुत सारे अलग-अलग तरीके के होते हैं, है ना, कोई एक इलेक्ट्रोड जो है वो आपको देगा और कोई भी दे सकता है कि सेल जो है वो दो चार तरीके के इलेक्ट्रोड हमने जनरली पढ़े थे। एक तो metal metal ion electrode, gas gas ion electrode, फिर जो हमने पढ़ा था, अ, एक जो है वो आयन आयन इलेक्ट्रोड, एक मेटल स्पायरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट और सोर्स ऑफ एनायन इलेक्ट्रोड, ये चार इलेक्ट्रोड, और इन चारों में से किसी भी, किन्हीं भी दो से एक सेल बना के आपको क्वेश्चन दे देगा। जैसे एक क्वेश्चन है अपने पास, एक तो ये आपको दिया, ठीक है, आपको ये बोल दिया कि calculate E naught H G, H G two C L two C L minus, ठीक है, if E M F of cell आपको दे दिया 1.2 volt and E naught A G plus two A G plus का 0.4 वोल्ट, ठीक है। अब आप समझो जरा कि आपको E M F of cell दे रखा है, कहने का मतलब ये है डेटा किसका, ई सेल का। आपको ई सेल दे दिया, आपको जो ई नॉट ए जी प्लस से ए जी ये डेटा दे दिया, और आपको जो है पूछ लिया कि भैया इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रोड है। अब ये इलेक्ट्रोड कौन सा है, metal, sparingly soluble salt of metal and source of anion, ये इलेक्ट्रोड ये है। अब आपको क्या करना है यहाँ पर देखना, वही बात कहाँ से स्टार्ट करेंगे, नर्न्स्ट इक्वेशन, अ, से आपको इसको सॉल्व करना है। तो हम सबसे पहले जो है वो इस पर क्या करेंगे, नेट सेल रिएक्शन लिखेंगे। तो नेट सेल रिएक्शन लिखूंगा, एनोड पर देखो जरा क्या होगा। एनोड पर हमारे पास एच जी है, तो एच जी का ऑक्सीडेशन हुआ किसमें, टू एच जी प्लस में, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन में ये गया, ठीक है, या फिर एच जी से बना पहले H G two plus two, ठीक है, और ये जो H G two plus two है, क्योंकि सॉल्यूशन में सी एल माइनस रखा है, तो सी एल के साथ मिलकर क्या बना लेगा, H G C L two बना लेगा। आप देखो कि एनोड की नेट रिएक्शन जो है वो हमारे पास ये रहेगी two H G, H G जो है वो लिक्विड में होता है, मैंने गलती से सॉलिड लिख दिया, एच जी लिक्विड में होता है, ठीक है, प्योर लिक्विड होता है, बाकी में मिक्स नहीं होगा, इसलिए प्योर लिक्विड का भी एक्टिव मास यहाँ पर कितना लेंगे, वन ही लेंगे। और फिर जो है ये आया two C L minus is converting into H G two C L two, H G two C L two और साथ में दो इलेक्ट्रॉन। ये तो एनोड की नेट रिएक्शन आई है, है ना। कैथोड, तो कैथोड तो सिंपल सा है, कैथोड पर क्या हो रहा है कि ए जी प्लस ये एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके जो किसमें जाएगा, ए जी में जाएगा। एक काम करते हैं, क्योंकि आपको इलेक्ट्रॉन कंप्लीटली कैंसिल होने चाहिए, तो इसको दो से मैं डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, है ना। अब नेट सेल रिएक्शन में लिखता हूँ, तो नेट सेल रिएक्शन देखना कि ये कैंसिल हुआ तो हमें ये मिलेगी two A G plus plus two H G liquid plus two C L minus is converting into two A G plus H G two C L two. Clear है बात? तो ये हमारे पास जो है वो नेट सेल रिएक्शन है। अब इसी रिएक्शन से हम सबसे पहले काम करते हैं, इसके लिए ई नोट सेल निकाल लेते हैं, और ई नोट सेल हमें पता है कि oxidation potential plus reduction potential के इक्वल होगा। तो ई नोट सेल जो है वो मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ इसके लिए, देखो वही नर्न्स्ट इक्वेशन से ही कैलकुलेट करेंगे। तो इसके लिए नर्न्स्ट इक्वेशन कैसे लिखेंगे कि E cell is equal to, इस बार ई नॉट सेल हमें कैलकुलेट करना है minus point zero six. N की वैल्यू कितनी होगी, दो हो गई लॉग। प्रोडक्ट साइड तो कौन कौन है नेट सेल रिएक्शन में देख लो जरा कि एक तो है ए जी प्लस, तो ए जी प्लस का आ जाएगा क्या स्क्वायर, है ना। H G C L two solid है और ये हमारे पास जो क्या था ए जी, <clears throat> एक मिनट, ए जी प्लस नहीं आएगा, ए जी प्लस तो इस तरफ है, इस तरफ तो सारी चीज़ें जो क्या है सॉलिड में है, तो सॉलिड में कितना आएगा वन आएगा, और दूसरी तरफ जो हो यहाँ नीचे आएगा क्या ए जी प्लस का स्क्वायर, और फिर आएगा यहाँ पर एक साथ में सी एल माइनस का स्क्वायर। चेक कर लो जरा, यही होगा। अब जो है बस खत्म बात, वैल्यूज रखेंगे तो ई सेल जो है उसकी वैल्यू दे रखी कितनी one point two, E naught cell हमें कैलकुलेट करना है, माइनस ये हो गया point zero three log one upon A G plus, A G plus का स्क्वायर, ए जी प्लस का स्क्वायर, देखो जरा ten to the power minus two है, स्क्वायर करूंगा तो ये हो गया ten to the power minus four, C L minus, C L minus का स्क्वायर, तो सी एल माइनस जो आपको कहाँ से मिलेगा, के सी एल से मिलेगा, और ये ten to the power minus one का square ten to the power minus two, ten to the power minus six हो गया, ऊपर जाएगा तो ten to the power six हो जाएगा, और सिक्स हो जाएगा तो हमारे पास one point two is equal to E naught cell minus point zero three into कितना हो गया, ये सिक्स हो गया, माइनस जो है वो यहाँ माइनस ही रहेगा, तो ई सेल या E naught cell is equal to one point two plus point one eight. Check कर लो जरा, ऐसा ही होगा क्या, ऐसा ही होगा, तो बस खत्म बात, एट ये आ जाएगा थ्री, और जो है वो हमारे पास ये आ गया कितना वन, वन पॉइंट कितना थ्री एट, चेक कर लो, है ना, वोल्ट। अब ई नॉट सेल, तो E naught cell is equal to हमारे पास रहेगा E naught H G, H G two C L two C L minus plus E naught A G plus से ए जी, है ना। ये वाला डेटा हमने निकाल लिया वन पॉइंट थ्री एट है, ये डेटा आपको कैलकुलेट करना है H G, H G two C L two C L minus, और ये डेटा आपको गिवन है कितना है पॉइंट फोर वोल्ट, तो इसको इधर कर दो, तो E naught H G, H G two C L two और ये सी एल माइनस, ये हमारे पास आ जाएगा भैया पॉइंट फोर, इसमें से माइनस कर दो जीरो पॉइंट नाइन एट वोल्ट, ये लो जी, है ना। तो इस तरीके से जो आपको क्या करना है, क्वेश्चन सॉल्व करना है। बाकी तो देखो ये नर्न्स्ट इक्वेशन है, इसी में जो है बार बार आपको कई अलग अलग चीज़ें पूछता रहेगा कि जैसे कई बार जो है ये भी हो सकता है कि आपको ये ई नॉट सेल दे दे, आपको ई सेल दे दे, आपको इस कंसंट्रेशन के बारे में कुछ पूछ ले, ये भी पॉसिबिलिटी है कि यार ये कंसंट्रेशन जो है इनमें से किसी एक आयन की कंसंट्रेशन आपको पूछ सकता है, ठीक है। और देखो ज़रा एक क्वेश्चन और करते हैं, है ना। देखो ज़रा एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन ऐसा है कि calculate the potential of hydrogen electrode, ठीक है, इफ पीएच ऑफ सॉल्यूशन, है ना, या pH of electrolytic solution, electrolytic solution is 10, ठीक है। ये क्वेश्चन इतना ही है और ये क्वेश्चन जो है ऐसा ही एग्जाम में आया वो क्वेश्चन है और चार ऑप्शन थे कि भैया पीएच 10 है, हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड दे रखा है, कहीं पर ये मेंशन नहीं है कि ये जो है वो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल आपको कैलकुलेट करना है कि रिडक्शन पोटेंशियल कैलकुलेट करना है, क्योंकि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, वैल्यू सेम रहती है, लेकिन फिर भी जो अगर आपने गड़बड़ कर दी तो गड़बड़ कर दी तो आंसर तो गलत होगा, प्लस माइनस में भी गलत होगा, है ना। तो अब आप समझो कि अगर आपको ऐसा क्वेश्चन मिले कि यार मेंशन ही नहीं है कि ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है कि रिडक्शन पोटेंशियल है, तो आप ये मान के चलोगे कि स्टैंडर्ड चीज क्या होती है, स्टैंडर्ड किसको मानते हैं, रिडक्शन पोटेंशियल को। तो यहाँ पर रिडक्शन पोटेंशियल का मेजरमेंट करना है, कहने का मतलब हम रिएक्शन ऐसे लिखेंगे, two H plus is converting into H two, ठीक है, ये हमारे पास है और आपको इसी रिएक्शन के लिए जो क्या करना है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का मेजरमेंट करना है। पीएच दे रखी है कितनी, पीएच दे रखी है 10, कहने का मतलब H प्लस आयन कंसंट्रेशन आ जाएगा टेन टू पावर माइनस कितना, 10, ठीक। और भैया जी अब हम इसको सॉल्व करते हैं और देखो ज़रा कि, अ, अच्छा एक चीज़ और कि आपको हाइड्रोजन का प्रेशर नहीं दे रखा है और प्रेशर हाइड्रोजन का नहीं दे रखा है, स्टैंडर्ड कंडीशन हम यहाँ पर मान रहे हैं, तो इसका प्रेशर जो है वो हम कितना ले लेंगे, 1 बार ले सकते हैं। अब सॉल्व करते हैं, तो मैं ये लिखूंगा कि भैया जी देखो ई एच प्लस से H two is converting into E naught H plus से एच टू माइनस का point zero six by two log concentration of product, तो P H two divide by H plus का क्या आ जाएगा, यहाँ पर स्क्वायर आ जाएगा, है ना। और बाकी सारी चीज़ें जो है वो ये तो कितना हो गया, जीरो ही हो गया, तो ये आ गया माइनस का point zero six by two और log one upon ten to the power minus twenty, तो ट्वेंटी जो है वो किधर जाएगा, ऊपर जाएगा, तो टेन टू द पावर ट्वेंटी हो जाएगा, तो माइनस का point zero six by two log ten to the power कितना ट्वेंटी, ये सामने आएगा लॉग टेन तो कितना हो गया वन, तो ये हमारे पास हो जाएगा कितना माइनस का पॉइंट सिक्स वोल्ट। यही हमारा क्या है आंसर है। और एग्जाम में जब क्वेश्चन आया तो पॉइंट सिक्स की जगह जो कितना था पॉइंट फाइव नाइन वन, और वो क्यों है क्योंकि हम यहाँ पर जो point zero five nine one की जगह कितना ले रहे हैं, पॉइंट जीरो सिक्स ले रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो नर्न्स्ट इक्वेशन पर पूछे जाते हैं, ठीक। एक क्वेश्चन और हम लेते हैं यहीं पर, ठीक है, क्योंकि देखो इस पर जितनी ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करी जाए उतना ही बढ़िया है, जितनी ज़्यादा आप वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस करोगे ना उतना ही अच्छा रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन ऐसा है कि आपको एक सेल दिया है, zinc is converting into Z N plus two और C U plus two C U, ठीक है। ये आपको एक गैल्वेनिक सेल दिया है और इसमें ये बोल रखा है if cathode, cathode compartment is diluted up to 10 times, then what will be the effect on cell EMF। ठीक है कि भैया ये नर्न्स्ट इक्वेशन से ही रिलेटेड है और कैथोड को जो है वो क्या कर दिया, पहले से केवल कैथोड को पहले से 10 गुना डाइल्यूट कर दिया, तो ई सेल पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। पहली बात तो ई नोट सेल पर तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है, वो तो वैसा ही रहेगा क्योंकि ई नोट तो हम कब निकालते हैं, स्टैंडर्ड कंडीशन में निकालते हैं। अब आपने आपको इसने बोल दिया कि कैथोड को जो है वो इसने डाइल्यूट किया और कितना 10 गुना डाइल्यूट कर दिया, तो ई पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो आप समझना जरा कि ये हमारे पास जो है वो सेल ऐसा है, Zn is converting into Zn plus two और सी यू प्लस टू और ये सी यू, है ना। पहले मैं ये मान के चल रहा हूँ, देखो ये तो सॉलिड होगा, है ना, ये भी कैसा होगा, सॉलिड। कंसंट्रेशन में इन दोनों की कंसंट्रेशन ही लिखेंगे। और मान लो स्टैंडर्ड कंडीशन है तो स्टैंडर्ड कंडीशन है तो इसको मान लो 1 मोलर और इसको भी मैं कितना मान सकता हूँ, 1 मोलर, ठीक। और अगर ऐसा है तो नर्न्स्ट इक्वेशन अगर मैं लिखूं तो पहले तो नेट सेल रिएक्शन लिखनी पड़ेगी। एनोड पर तो क्या हो रहा है, एनोड पर तो Zn सॉलिड है, ये भैया जी कन्वर्ट हुआ Zn plus two और 2 इलेक्ट्रॉन में। और कैथोड पर क्या हो रहा है, कैथोड पर जो है वो हमारा सी यू प्लस टू है, एक्वस है, और ये 2 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके चला जाएगा किसमें, सी यू में। और नेट सेल रिएक्शन अगर मैं लिखूंगा तो ये कैंसिल हुआ, तो Zn plus C U plus two is converting into C U plus Z N plus two. Check करो जरा, ऐसा ही होगा क्या, ठीक है। अब देखना जरा कि इसके लिए अगर मैं नर्न्स्ट इक्वेशन लगाऊंगा तो ई सेल जो कि ई एम एफ है, ई नॉट सेल माइनस का point zero six by N की वैल्यू 2 हो गई, लॉग ऊपर तो हमारे पास आएगा जेड एन प्लस टू की कंसंट्रेशन, नीचे हमारे पास आ जाएगा सी यू प्लस टू की कंसंट्रेशन का मतलब कंसंट्रेशन, ठीक। अभी इस कंडीशन में ये दोनों जो है वो कितने हैं, 1 1, तो 1 1 लॉग 1 कितना हो गया, 0 हो गया, और ये वाली पूरी टर्म 0 हो गई। तो अभी तो ई सेल जो है वो कितना आ रहा है, ई नॉट सेल के इक्वल आ रहा है। अभी इनिशियल कंडीशन ऐसी है, E cell E naught cell के इक्वल आएगा। अब आपने क्या कर दिया भैया, इसको 10 टाइम डाइल्यूट कर दिया, ठीक है। तो मैं लिखूंगा आफ्टर डाइल्यूशन। अब भैया डाइल्यूशन अगर कर दिया तो ई सेल तो यही रहेगा ना, कि इसके लिए नर्न्स्ट इक्वेशन जो हम लिख रहे हैं वो तो यही रहेगी, point zero six by N, N की वैल्यू जो कितनी होगी 2 लॉग नर्न्स्ट इक्वेशन तो मैं ऐसे ही लिखूंगा। अब अगर आपने डाइल्यूट कर दिया तो हमें पता है कि डाइल्यूट करोगे तो कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जब भी डाइल्यूशन होता है तो हम लगाते हैं भैया जी M one V one is equal to M two V two, ठीक है। आप समझो कि पहले कंसंट्रेशन कितनी थी कॉपर प्लस टू की 1, पहले वॉल्यूम मान लो वी था, नई कंसंट्रेशन एम टू में निकाल लेता हूं, नया वॉल्यूम कितना हो गया टेन we, तो ये कैंसिल हुआ तो एम टू कितना आ गया वन बाय टेन, ये नई कंसंट्रेशन है। तो यहां पर सी यू प्लस टू की जगह देखो जेड एन तो उतना ही रहेगा, लेकिन इस सी यू प्लस टू की जगह मैं कितना रखूंगा, वन बाई टेन रखूंगा। तो E cell is equal to E naught cell माइनस का पॉइंट जीरो सिक्स बाई इसको पॉइंट जीरो थ्री कर देता हूँ, point zero three log Z N plus two तो कितना रहेगा, वन ही रहेगा, सी यू प्लस टू की जगह वन बाई टेन, टेन कहाँ जाएगा ऊपर, लॉग टेन कितना वन, तो ई सेल की वैल्यू हमारे पास निकल के आ गई ई नॉट सेल माइनस का पॉइंट जीरो थ्री। अब देखो जरा दोनों को आप जो कंपेयर कर सकते हो कि पहले हमारे पास ई एम एफ कितना था, ई सेल था, अब जो है वो कितना हो गया, अब जो वो E naught cell minus point zero three, कहने का मतलब सेल पोटेंशियल पहले से पॉइंट जीरो थ्री वोल्ट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, है ना। तो ई एम एफ या E cell will decrease, decrease by, ठीक है, पॉइंट जीरो थ्री वोल्ट, ठीक। और एग्जैक्टली आप देखोगे तो point zero five nine one का आधा है ना, क्योंकि हमने जो इसकी जगह पॉइंट जीरो सिक्स लिया है तो ऑप्शन में point zero five nine one का आधा भी आपको मिल सकता है, तो इतने वोल्ट डिक्रीज हो जाएगा। अगर यहीं पर जो इसको मान लो आप जो है वो, आ, दस गुना नहीं, आप इसको मान लो हंड्रेड टाइम्स जो है वो डाइल्यूट करते, तो हंड्रेड टाइम डाइल्यूट करते तो वो इसी के अकॉर्डिंग जो वो क्या हो जाता है, ये बाहर आ जाता, पॉइंट जीरो सिक्स आ जाता, ठीक है। अगर आप इसको थाउजेंड टाइम मान लो जेड एन प्लस टू वाले को जो है वो आपने क्या किया, डाइल्यूट किया, मान लो जेड एन प्लस टू, तो यहाँ पर कितना आ जाता, वन बाई टेन आ जाता, तो फिर जो वो ये डिक्रीज नहीं होता, इंक्रीज हो जाता, ठीक है। तो इसी के अकॉर्डिंग ऐसा क्वेश्चन भी जो है वो पूछा जाता है। तो ये है हमारे पास क्या, नर्न्स्ट इक्वेशन। उम्मीद करते हैं नर्न्स्ट इक्वेशन से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम जो है वो आपके समझ में आई होगी। अच्छा, एक और यहाँ पर कंसेप्ट है, के एस पी का कंसेप्ट है कि कई बार जो नर्न्स्ट इक्वेशन अप्लाई करके जो के एस पी के बारे में भी पूछ लेता है, लेकिन वो जो है वो हम थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे। एक बार जो है छोटा सा पॉइंट और पढ़ लेते हैं, कंसंट्रेशन सेल, फिर मैं आपको के एस पी वाला जो कंसेप्ट है वो अलग से एक्सप्लेन कर दूंगा, देखिएगा। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है ना वो हमारे पास है, इसी से रिलेटेड है। तो भैया नेक्स्ट जो टॉपिक है अपने पास वो है भैया जी relation, relation between equilibrium constant, equilibrium constant and E naught cell, ठीक है। कि भैया जी इन दोनों में क्या रिलेशन होता है। कई बार ई नॉट सेल देके के इक्विलिब्रियम आपको पूछ लेता है और कई बार जो वो, अ, के इक्विलिब्रियम देके ई नॉट सेल भी आपको पूछ सकता है। आप ये समझना कि कोई भी सेल रिएक्शन जो होती है ना वो रिवर्सिबल होती है, ठीक है। और रिवर्सिबल रिएक्शन है तो धीरे धीरे कोई भी सेल, अ, रिएक्शन जो वो इक्विलिब्रियम की तरफ आती है, और जब इक्विलिब्रियम की तरफ आती है तो उसके लिए जो हमें पता है इक्विलिब्रियम पर डेल्टा जी कितना हो जाता है, जीरो। और जैसे ही हमारी सेल रिएक्शन इक्विलिब्रियम पर आएगी तो सेल काम करना क्या कर देगा, बंद कर देगा। कहने का मतलब जब तक, जब तक सेल रिएक्शन में इक्विलिब्रियम नहीं आता है तब तक तो सेल हमारा चलेगा, और जैसे ही जो है वो सेल रिएक्शन में इक्विलिब्रियम आया तो जो वो सेल ने काम करना क्या कर दिया, बंद कर दिया। अब आप समझना कि हमें जो है वो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और ई नॉट सेल के बीच में रिलेशन चाहिए। तो अभी हमने देखा था कि delta G is equal to होता है delta G naught plus R T L N Q, ठीक है। मान लो हमारे पास जो है वो कोई रिएक्शन है, मान लो हम गैल्वेनिक सेल की रिएक्शन ही ले लेते हैं, जेड एन प्लस टू, और ये जो है वो हमारे पास जेड एन और C U plus two is converting into Z N plus two और साथ में सी यू, ठीक है। अब इस रिएक्शन में जब इक्विलिब्रियम आएगा, एट इक्विलिब्रियम, हमें यह पता है कि इक्विलिब्रियम पर रिएक्शन के लिए, किसी भी रिएक्शन के लिए डेल्टा जी की वैल्यू कितनी हो जाती है, जीरो, और फिर जो क्यू है वो किसके इक्वल हो जाता है, वो के इक्विलिब्रियम के इक्वल हो जाता है। तो यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, डेल्टा जी को तो जीरो कर देता हूँ, तो delta G naught is equal to ये आएगा minus R T L N और यहाँ क्या आ गया के इक्विलिब्रियम। क्लियर है बात। और अभी हमने देखा था कि यार जो डेल्टा जी नॉट है ना, ये इक्वल होता है माइनस का N F E naught cell के इक्वल होता है। तो यहाँ से मैं ऐसा बोल सकता हूँ माइनस का N F E naught cell is equal to minus का आर टी और ये आया एल एन के इक्विलिब्रियम, ये कैंसिल हुआ तो E naught cell is equal to ये हमारे पास, अच्छा इसको जो वो टेन बेस में अगर कन्वर्ट करूंगा तो ये हो जाएगा कितना टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री और ये आर टी नीचे आएगा क्या एन एफ और ये हमारे पास हो गया जी लॉग के इक्विलिब्रियम। ये लो जी, ये हमारे पास किसकी वैल्यू आएगी, ई नॉट सेल की वैल्यू निकल के आएगी। अब बाकी सारी चीज़ें वही सेम है। देखो ज़रा टेम्परेचर आपको लेना कितना 298, तो अगर मैं जो हो टेम्परेचर मैंने लिया कितना 298 केल्विन, तो E naught cell, E naught cell जो है ये हमारे पास, इसको सॉल्व करोगे तो point zero five nine one divide by N और ये आ गया लॉग और ये आया के इक्विलिब्रियम। आप इसको यूं भी बोल सकते हो। ये हमारे पास ई नॉट सेल और के इक्विलिब्रियम में क्या आता है, रिलेशन आता है, ठीक है। अब आप देखो कि मान लो अगर कहीं पर जो है वो ऐसी रिएक्शन है कि के इक्विलिब्रियम की वैल्यू वन है, इफ के इक्विलिब्रियम आपने जो कितना लिया वन लिया, कि प्रोडक्ट और रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन आपने इक्वल ले ली, के इक्विलिब्रियम अगर वन ले लिया तो यहाँ पर ई नॉट सेल जो है कितना आ जाएगा अपने पास, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास एक कंडीशन है कि भैया इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और ई नॉट सेल के बीच में इस तरीके से रिलेशन एस्टेब्लिश्ड आप कर सकते हो। हमारे पास टोटल तीन चीजें हैं, आप समझना जरा कि एक तो है हमारे पास डेल्टा जी नॉट, ठीक है, एक है हमारे पास ई नॉट, एक है हमारे पास के इक्विलिब्रियम, ठीक। तो इन तीन में अगर डेल्टा जी नॉट और ई नॉट में रिलेशन देखोगे तो delta G naught is equal to आएगा माइनस एन एफ और ये आएगा ई नॉट सेल, ठीक। अगर ई नॉट और के इक्विलिब्रियम में आप रिलेशन देखोगे तो अभी हमने ये रिलेशन देखा है कि E naught cell is equal to point zero five nine one divide by N और ये आ जाएगा लॉग के इक्विलिब्रियम, ठीक है। अगर डेल्टा जी नॉट और के के बीच में रिलेशन देखोगे तो ये रिलेशन हमारे पास आता है delta G naught is equal to minus R T और ये आया एल एन और ये आया के इक्विलिब्रियम। तो ये इन तीनों का आपस में क्या होता है, रिलेशन होता है। अब कोई भी क्वेश्चन आए, मान लो डेल्टा जी नॉट देके ई नॉट पूछे तो ये लगा दो, है ना, या delta G naught E naught में से कोई एक चीज दे रखी है एक चीज पूछे तो ये रिलेशन काम में ले लो, के इक्विलिब्रियम ई नॉट में से कोई एक चीज दे रखी है दूसरी पूछे तो आप ये रिलेशन काम में ले लो, के इक्विलिब्रियम डेल्टा जी नॉट में से कोई एक चीज दे रखी है दूसरी पूछे तो आप ये रिलेशन काम में ले सकते हो, ठीक है।
अब इसी में एक छोटा सा पॉइंट और डिस्कस हम कर लेते हैं, देखिएगा ये हमारे पास रिलेशन हो गया कि भाई कई बार क्या करता है आपको दो अलग-अलग इलेक्ट्रोड पोटेंशियल देता है, ठीक है, कि दो अलग-अलग इलेक्ट्रोड के लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल देगा और तीसरे ही, अ, तीसरे किसी इलेक्ट्रोड के लिए जो वो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यू आपसे पूछ लेगा, ठीक है। तो देखना जरा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां से भी जो है वो मतलब पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। और पॉइंट ये है कि calculation, calculation of, calculation of unknown electrode potential by known electrode potential, ठीक है, कि भैया आपको क्या करना है, अननोन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से नॉन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का मेजरमेंट करना है, ठीक है। और अब यहाँ पर एक चीज ध्यान में रखना कि हम क्या कर सकते हैं कि जितनी भी जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, है ना, उनको तो आप डायरेक्टली ऐड कर सकते हो, लेकिन इंटेंसिव प्रॉपर्टीज को आप डायरेक्टली ऐड नहीं कर सकते। ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि extensive properties, extensive properties are additive, ठीक है, but intensive properties are not, ठीक है। कि भैया एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज तो क्या होती है, एक तरीके से जो आप बोल सकते हो कि एडिटिव होती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी नहीं होती। जैसे डेल्टा जी और डेल्टा जी नॉट, ये तो हमारे पास होती है कैसी, एक्सटेंसिव, इनको आप डायरेक्टली ऐड कर सकते हो। लेकिन जो ई नॉट होता है ना, ई नॉट, ये हमारे पास कैसा होता है, इंटेंसिव होता है, ठीक है। ई नॉट चाहे ई नॉट सेल हो, चाहे ई नॉट इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हो, वो इंटेंसिव होता है, इसको डायरेक्टली ऐड नहीं कर सकते। अब क्वेश्चन जो है उसका फॉर्मेट समझना, क्वेश्चन ऐसा आएगा, calculate the value of E naught F E plus two F E plus three, ठीक है, इफ, अब आपको कुछ वैल्यूज गिवन है, E naught F E plus two two F E plus, ये आपको दे दिया माइनस एक्स वोल्ट, और ई नॉट ये दे दिया भैया F E plus three two F E plus two, ये दे दिया आपको माइनस वाई वोल्ट, ठीक है। अब आप देखो जरा कि आपको आयरन के लिए दो अलग-अलग इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का की वैल्यूज दे रखी है, ये दोनों नोन है, एक्स और वाई। हो सकता है एक्स और वाई की जगह आपको जो है यहाँ पर कोई न्यूमेरिकल वैल्यू भी गिवन हो सकती है, ठीक है। और आपको आयरन के लिए आयरन प्लस थ्री से आयरन, आयरन प्लस वन से आयरन प्लस थ्री के लिए जो वैल्यू पूछी है। अब इस तरह के क्वेश्चन जब भी आए तो आप सबसे पहले शुरुआत करोगे वही रिएक्शन लिखने से। तो देखना जरा कि आपको क्या चीज गिवन है। तो गिवन ये है कि भैया एफ ई प्लस टू से F E, F E plus two, ये एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके किसमें जा रहा है, एफ ई प्लस में कन्वर्ट हो रहा है। इसके लिए आपको जो है वो ई दे रखा है या जो भी है ई नॉट दे रखा है। ई नॉट कितना दे रखा है, ये दे रखा है भैया माइनस एक्स वोल्ट, ठीक है। और, और क्या दे रखा है, और गिवन है एफ ई प्लस थ्री से, है ना, F E plus two, F E plus two. अब ये भी कैसे जाएगा, तो भैया एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके ही जाएगा, है ना। और इसके लिए ई नॉट आपको दे रखा है कितना, माइनस वाई वोल्ट। इसके लिए इसको ई नॉट वन बोल देता हूं, इसको ई नॉट टू, चलो बाद में बोल देंगे अभी, है ना। अब पूछा क्या है, पूछा यह है कि एफ ई प्लस से एफ ई प्लस थ्री कन्वर्ट होना चाहिए, तो एफ ई प्लस से एफ ई प्लस थ्री जाना चाहिए, आपको ये पूछा है, ठीक है, ये पूछा है। अब आप सोचो कि यार इन दोनों रिएक्शन से आप कुछ भी करो कि ये वाली रिएक्शन बननी चाहिए। मैं काम करता हूं, इन दोनों रिएक्शंस को ऐड कर देता हूं। इन दोनों को अगर मैं ऐड करूंगा ना तो भैया देखो F E plus, F E plus two से F E plus two cancel हुआ, हमारे पास रिएक्शन आ गई एफ ई प्लस थ्री, दो इलेक्ट्रॉन, और ये आया एफ ई प्लस। आपको क्या पूछा है, इस रिएक्शन का पोटेंशियल पूछा है। ये वाली रिएक्शन जो इसकी क्या है, अपोजिट है। एक काम करता हूं मैं, अगर इसका पोटेंशियल निकाल लूंगा, क्योंकि हमें पता है देखो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल रिडक्शन पोटेंशियल दोनों सेम होते हैं, प्लस माइनस का डिफरेंस होता है। आप तो इसके लिए पोटेंशियल निकाल लो, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल मेजरमेंट कर लो। इसके लिए जो आएगा, इसके लिए जो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, मतलब उसको उल्टा कर देना तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसके लिए हम जो है वो क्या कर लेते हैं, ई नॉट हम निकाल लेते हैं कि इसका ई नॉट कितना रहेगा, ठीक। अब भैया जी इसको ई नॉट वन बोल देता हूँ, इसको ई नॉट टू बोल देता हूँ। हम रिएक्शंस को जब ऐड करते हैं तो बहुत सारी चीजें, जैसे डेल्टा एच होता है, थर्मोडायनेमिक्स में मैंने आपको सिखाया था थर्मोकेमिस्ट्री में, डेल्टा एच होता तो उसको तो डायरेक्टली ऐड कर सकते हो, ठीक है। डेल्टा एच अगर होता तो मान लो रिएक्शन को दो से मल्टीप्लाई करना पड़े तो डेल्टा एच को डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हो, लेकिन भैया जी आप ई के साथ डायरेक्टली ऐसा नहीं कर सकते। आप जो है वो E naught equal to E naught one plus E naught two नहीं बोल सकते, ठीक है। क्यों? क्योंकि ई नॉट कैसा होता है, इंटेंसिव होता है, डायरेक्टली ऐड नहीं होगा। पहले इसको एक्सटेंसिव में बदलना पड़ेगा, तो इसको डेल्टा जी में बदल देता हूं, तो delta G naught is equal to minus का एन, इस रिएक्शन का एन है वन एफ, और इसको मैंने बोल दिया ई नॉट वन, और what is the value of E naught one minus X one, ठीक। ऐसे ही इसको जो है वो मैं डेल्टा जी नॉट टू में बदल देता हूं, तो delta G naught two equal to minus, इसके लिए एन की वैल्यू कितनी है, वन है, एफ, और इसको मैं बोल देता हूं ई नॉट टू, इसके, इसको भी मैं डेल्टा जी नॉट में कन्वर्ट कर देता हूं, माइनस का एन, इसके लिए एन की वैल्यू है टू एफ, और ये आ गया भैया जी ई नॉट। आप डेल्टा जी को ऐड कर सकते हो, ई नॉट को ऐड नहीं कर सकते। तो मैं यूं बोल सकता हूं delta G naught is equal to Delta G naught one plus delta G naught two. Delta G naught की वैल्यू माइनस का टू एफ ई नॉट जो हमें कैलकुलेट करना है। Delta G naught one minus का F E naught one plus minus का एफ ई नॉट टू, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा एफ ई नॉट, और ये कितना आ गया, टू आ गया, ठीक है। माइनस एफ माइनस एफ यहाँ पर कॉमन आके कैंसिल, तो ये आया two E naught is equal to E naught one plus E naught two. Check करो जरा, यही आएगा, है ना। या फिर इसको ये भी बोल सकता हूं कि E naught is equal to E naught one plus E naught two divide by two. ये हमारे पास इस रिएक्शन के लिए ई नॉट आया, ठीक। अब देखो कि वैल्यू अगर मैं रखूं ई नॉट वन कितना है, माइनस का एक्स वन, तो यहां E naught equal to minus X minus Y divide by two. Check कर लो जरा, ये तो ई नॉट आएगा। कहने का मतलब मैं ऐसा बोलूंगा कि यार मेरे पास जो ई नॉट की वैल्यू आई ना, ये क्या है, ये है एफ ई प्लस थ्री से एफ ई प्लस, तो मुझे तो चाहिए E naught F E plus से एफ ई प्लस थ्री। चेक करो जरा, हमें तो इसकी वैल्यू पूछी है एफ ई प्लस थ्री से एफ ई प्लस से एफ ई प्लस थ्री की वैल्यू पूछी है, तो अब ये इसका क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। आप पूरी क्वेश्चन को जो है वो क्या कर दो, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, तो माइनस से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा x plus y by two, हमारा आंसर ये होगा, ठीक है। तो दो अलग अलग हमारे पास नॉन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल थे, इन दोनों नॉन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल से हमने जो तीसरे एक अननोन इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो है उसका मेजरमेंट कर दिया। ये काम आप कर सकते हो, क्लियर है बात। फिर देखना जरा, इसी पर हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। ऐसा ही एक एग्जाम्पल हमें और देखना है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है भैया, ठीक है, तो इसको जो है बहुत ध्यान से आपको सीखना पड़ेगा। बाकी जो नेक्स्ट क्लास में हम जो कंसंट्रेशन सेल पढ़ेंगे, कंसंट्रेशन सेल के बाद में मैं आपको केएसपी की कंडीशन बताऊंगा, है ना, और फिर जो इसके बाद में हम थर्मोडायनेमिक्स, अ, पढ़ के गैल्वेनिक सेल की गैल्वेनिक सेल कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा सीक्वेंस रहेगा। क्वेश्चन ऐसा है कि if E naught S N plus two to S N plus four, ये वैल्यू दे दी आपको माइनस का पॉइंट टू वोल्ट मान लो, ठीक है। फिर आपको एक और दे रखा है A E naught S N plus four से एस एन प्लस, ये आपको दे रखा है, माइनस का वन पॉइंट टू वोल्ट, ठीक है। और then calculate E naught S N plus two to S N plus, है ना। आपको ये डेटा आपको निकालना है, कैलकुलेट करना है, सेम टू सेम जो अभी पहले हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था वैसा ही है। तो आप समझो कि सबसे पहले स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे, रिएक्शन लिखने से स्टार्ट करेंगे। क्या गिवन है, तो गिवन आप देखो ज़रा कि एस एन प्लस टू, इसको कन्वर्ट कर दिया एस एन प्लस फोर में, ठीक है, और ये साथ में दो इलेक्ट्रॉन। अब इसके लिए आपको ई नॉट दे रखा है, कितना है, माइनस का पॉइंट टू वोल्ट है। क्लियर है बात। फिर दूसरा डेटा गिवन है एस एन प्लस फोर, है ना, तीन इलेक्ट्रॉन, और ये कन्वर्ट हो गया एस एन प्लस, इसके लिए ई नॉट गिवन है कितना, माइनस का वन पॉइंट टू वोल्ट, ठीक है। अब पूछा क्या है, पूछा ये है कि भैया एस एन प्लस टू है ना से एस एन प्लस, तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करके ही जाएगा। इस रिएक्शन का जो है वो ई नॉट आपको पूछा है। आपको क्या करना है, इन दोनों रिएक्शंस के साथ कुछ भी करो कि ये वाली रिएक्शन बन जाए। तो मैं डायरेक्टली जो है इस बार इनको ऐड कर सकता हूं, आप डायरेक्टली जो इनको ऐड करो तो ऐड करने पर ये वाली रिएक्शन बन रही है, ठीक है। तो इनको ऐड करूंगा तो ई नॉट तो ऐड होगा नहीं, डेल्टा जी ऐड होगा। तो डेल्टा जी के टर्म में इनको कन्वर्ट करेंगे हम पहले। तो यहाँ पर आप देखना जरा कि ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन कैंसिल हुए तो ये रिएक्शन बन गई हमारे पास, डायरेक्टली बन रही है, कोई दिक्कत नहीं है। डेल्टा जी, इसको ई नॉट वन बोल देता हूँ, इसको ई नॉट टू बोल देता हूँ, तो delta G naught one minus का एन, इस रिएक्शन के लिए एन की वैल्यू कितनी है, दो है, है ना, तो टू एफ और ये आया ई नॉट वन, इसके लिए delta G naught two minus का एन, इस रिएक्शन के लिए एन की वैल्यू कितनी आई, थ्री आई, तो थ्री एफ और ये आया ई नॉट टू, ठीक है। और इस रिएक्शन के लिए जो हो अगर मैं कन्वर्जन करूंगा तो delta G naught equal to minus का एन, माइनस एन, एन की वैल्यू वन एफ और ये क्या आया ई नॉट, ठीक है। तो मैं क्या लिखूंगा कि delta G naught is equal to delta G naught one plus delta G naught two. तो डेल्टा जी नॉट की वैल्यू माइनस का F E naught is equal to delta G naught one minus का two F E naught one minus का three F E naught two, ठीक है। माइनस एफ सारा कॉमन आके क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो ई नॉट जो कि आपको कैलकुलेट करना है, तो ये आया two E naught one plus three E naught two. Values रखते हैं तो टू ई नॉट वन तो कितना है, माइनस का पॉइंट टू है, है ना, प्लस थ्री और ये कितना है, ये है माइनस का वन पॉइंट टू, है ना, तो ये आ जाएगा माइनस का कितना, पॉइंट फोर प्लस ये आ जाएगा माइनस का थ्री पॉइंट सिक्स। चेक कर लेना ऐसा ही होगा क्या, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो ई नॉट जो कि आपको पूछा है, क्या पूछा है, एस एन प्लस टू से एस एन प्लस, ये वैल्यू हमारे पास आ जाएगी माइनस का, है ना, कितना आ जाएगा ये फोर वोल्ट, ठीक है। यही हमारा क्या है, आंसर है। तो इस तरीके से आपको कोई न्यूमेरिकल वैल्यू भी दे सकता है। तो ये थी आज की क्लास। आज बहुत सारे टॉपिक हमने कवर किए, बहुत सारे न्यूमेरिकल हमने अलग-अलग तरीके के देखे। ये सारे न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस आपको कर दी है, आपके मॉड्यूल में आपको इन पर बहुत न्यूमेरिकल मिल जाएंगे, बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। इसी कंसेप्ट पर एक क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे और नेक्स्ट क्लास में हम टाइप्स ऑफ गैल्वेनिक सेल पढ़ेंगे, जिनमें कंसंट्रेशन सेल जो है वो मेन है, ठीक है ना। तो यहाँ से कंटिन्यू करते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू।